नमस्कार दोस्तों युगार आपका फिर से स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल पारमेडिकल अपडेट पर तो फ्रेंस इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर प्रतेश स्टेट मेडिकल फैकल्टी लगनों के बारे में फ्रेंस कांसलिंग के अपडेट रम देने वाले हैं जो कि धर्राउंड कांसलिंग है आपके याड इस्टार्ट हो गई है अप ठीक तरीके से आचित डंक से आपको रिजिस जमा करने है और रिजिस जमा करने में एक प्रबबलम फर्स राउंड सेगंड में अवर्श्य देख जाती है और उसके वाद से आप college choose fill कर सकते हैं और last chance है इस बार आपको अच्छे से college log करने हैं क्योंकि इसके बाद आपकी off-line counseling होगी उसमें आपकी seat जो मनचा कोर्स है वो कम chance रहते हैं कि आपको जो मनचा कोर्स है वो मिल जाए और यानि कि आपके लिए last chance है जो आपकी 1% seat ह जो आप course करना चाहते हैं और जो college चाहते हैं अब वो आपका last chance है और इस बार आपको ज़्याद से ज़्यादा college fill करने हैं जो आपको course करना है वही आपको college fill करना है ऐसा नहीं है जो course आपको नहीं करना वो भी आप fill करना है अगर आप ऐसा चाहते हैं कि अगर मेरा कहीं मेर वह प्रब्लम होगी तो इस बार आप जाद से जयादा कॉलेज आपको फिल करना है अगली वार कर वेट करेंगे तब भी यही प्रॉल्म होने वाली है क्योंकि आपका जो यह मेरिट वेसी सेलेक्शन होता है तो लास्ट बार भी आपकी यही प्रॉब्लम होगी तो इस बार आप जाद से जादा कॉलेज आपको फिल करना है अगर सभी स्टुएंट्स हैं उनको मैंने बता दिया है जो भी अपक्रेटेशन करना चाहते हैं वो भी 33 का रेजिशन करते हैं क्योंकि आपक्रेटेशन करने के लिए यही मौका आपका लास्ट रह गया है अगर आपने थर्ड में आपको डायट मिलेगा आप जो कॉलेज मिलने वाला है अब तब आप जाके आफलाइन कांसलिंग के जरिये ही आप अपक्रेटेशन करा सकते हैं एक बार ही अपक्रेटेशन करा सकते हैं बहुत सरी च्टेट ऐसे कमेंट देखने को मिला है कि हमने सेकंड रांड में अपक्रेटेशन करा लिया है तो जैसे कि मिन रढ़ता है एक यी वारण अप कर किछंते हैं के लिए option कहां आ रहा है कैसा से हो रहा है तो पर देख पारेंगे उत्तापरदे स्टेट मेडिका फैकलिटी की ऑफिसल वेबसाइर पर अब हम आ गये हैं नीचे स्कॉल्डाण करते हो जाना है एक लिंक दखाई दे रहा है अब एदन लॉग इन करने के लिए क्लिक करें इस सीह आप करते हैं तो अपको कुछ ऐसा इंटरिफेस होगा जैसे दीख पारेंगे यहां पर यَद्ट करने के और इसको कडियां करना तो आप कटाना है जैसी पर कूछ एसे इंटरना पड़ ऐसा न्देखत होनग के यहां पर किलिक कर नहीं गर आपको पूरा डाटा है वह आपको सो हो जाए जैसी आप पर क्लिक करते हैं तो आपको ऐसा इंटरफेस होगा पूरा डाटा देख पार होंगा रेज्ट्रेशन फीस की यह अपकल राती इस पर अपडेट आया है तो एक एक दो यार तेज यह रखा है तो इससे घवराए नही कि यह क्यों की राती आया है आज आप इसकी समझ सकते हैं आज पूरो दिन कर पाएंगे कल भी कर पाएंगे आगे जो रेज्ट्रेशन है आपका लगवा अलगवा आपका दो दिन अवश्य रहेगा इसके जो रेज्ट्रेशन कर देंगे वो सभी कॉलेज लोग करेंगे और तो कुल में लाकर 5 तिन तक प्रॉसेज दाएगा । फाइनल लॉक अब यह है नास्च में, 5 में चट्वे दिन तक अबस्य कर पाएंगे तक पाइनल लॉक कर पाएंगे final log जैसे ही कर पाएंगे तो इसका registration का आपको wait करना होगा तो इस बार ज़्यादा से ज़्यादा आपको college है वो fill करने हैं मैं जैसा कि मैंने शुरू के वीडियो में बता दिया था कि ज़्यादा college फिल करना है क्योंकि आपके marriage ज़्यादा है और अगर सोचिंगे एक लिए साल का wait करें तो तब भी आपके medicine के वो ज़्यादा ही आगी क्योंकि high रहती है तो इसका मतलब यह है आपको जितने भी government college है या कोई भी course है वो जितने भी जितने भी courses है उसमें सारे government college को आपको पहले fill कर देना है चाहें आपको कतना भी दूर हो अगर दूर नहीं चाहते तो आप नहीं करें अन्यत्त आप क्या करें अपने pass नजदिक चाहते हैं तो आप private भी कर सकते हैं तो private की sheet है वो आपको confirm है वो मिल दाएगी और जैसे कि बता दिया जो student first round में second round में college lock किये थे और उन्हें कोई college नहीं मिला है तो वो second round में तुरंत कर सकते हैं और जो भी student है first में नहीं मिला second में मिल गया और उसकी बादे उन्हें पसंद नहीं आ रहा तो थर्ड के लिए अप्रेटशन में वो कर सकते हैं ऐसा नहीं है वो नहीं कर सकते हैं security जमा नहीं कराई और अपने admission नहीं लिया है तब आप third round में rules के recording आप participate नहीं कर सकते अगर आपके में यह option सो हो रहा है तो आप जरूर करें वैसे तो अनता यह option वो नहीं खुल के आएगा अगर आपको second round में college alert हो गया था या second round में first round में अगर आपने महाँ पे admission नहीं लिया है तो third round में आप participate नहीं कर सकते तो वो सभी student हैं आप offline counseling का wait करेंगे और उसमें आप participate कर पाएंगे ऐसे ही update आपके लिए हम लाते रहेंगे तो चैनल पर बने रहेंगे बने रहना है और नई वीडियो जल से लेके आने वाले हैं thanks for watching